Dear students, our next chapter is making pots. Pots pots किसको कहा जाता है? पोट्स कहा जाता है मिट्टी के बर्तन को, चाहे वो कोई बर्तन हो या कोई आपका फ्लावर वास हो या जिसमें हम मटके पानी डालते हैं मिट्टी का, वो भी, तो इनको बोला जाता है पोट्स। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारा है मेकिंग पोट्स। पोट्स हम कैसे बनाते हैं। चैप्टर शुरू करने से पहले आपको इसमें एक बहुत अच्छी स्टोरी दी हुई है। पहले हम इस स्टोरी को पढ़ते हैं कि क्या बता रही है हमें story. Once there was a sparrow called Fudgudi and a crow called Bhanate. ये स्टोरी किस किस के बारे में है? स्टोरी है एक क्रो के बारे में और एक स्पैरो के बारे में। दोनों बर्ड्स हैं और क्रो का जो नाम है वो है भनाटे और जो स्पैरो है उसका नाम है फुडगुडी। They were fast friend, वो बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे। One day Bhanate said, O Fudgudi, if you lay eggs first then I will eat them and if I lay eggs first then you can eat them. वो कहता है कि फुडगुडी स्पैरो को बोलता है क्रो, अगर तुम पहले अंडे दोगी तो मैं उनको खा जाऊंगा और अगर मैं पहले अंडे दूं तो तुम उसको खा सकती हो। एग्रीड? क्या तुम सहमत हो? तो फुडगुडी एग्रीड, फुडगुडी ने हाँ बोल दी, फुडगुडी मान गई। A few days later Fudgudi laid an egg. कुछ दिन बाद जो फुडगुडी थी, स्पैरो थी, उसने अंडे दे दिए। लेड एग का मतलब होता है अंडे देना। Bhanate said, give me your egg, I will eat it, do it, give it, give it. तो भनाटे बोलता है कि अपना अंडा मुझे दे दो, मैं इसको खा जाऊंगा, अभी इसको खा दे दो मुझे। फुडगुडी वाज स्कैर्ड, फुडगुडी अब डर गई। शी सेड, उसने कहा, yes but I want you to first go and wash your beak in the river. तो वो बोली कि ठीक है तुम खा लेना, लेकिन पहले एक काम करो, रिवर में जाकर अपनी बीक चोच को वॉश करके आओ। जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो पहले अपने हैंड वॉश करते हैं ना, इसी तरह से जो स्पैरो थी उसने भनाटे को बोला, क्रो को बोला कि ठीक है तुम मेरा एग खा लेना, लेकिन पहले अपनी बीक को वॉश करके आओ रिवर में। Bhanate went to the river bank and said to it, O river. तो भनाटे जो है वो रिवर बैंक नदी के किनारे जाता है और उसको कहता है O river. Yes brother said the river. नदी ने कहा हाँ भाई बोलो। Bhanate, O river please give me some water. Bhanate उसको कहता है कि हे रिवर, हे नदी, तुम मुझे कुछ पानी दे दो। उसके बाद वो एक सॉन्ग गाता है, with cold water I will wash my beak, eating the egg is what I seek. वो कहता है कि मैं अपने ठंडे पानी से तुम्हारे से अपनी बीक को वॉश करूंगा और उसके बाद मैं अंडे खा जाऊंगा। उसके बाद कहती है the river said but how will you fill water, तुम पानी कैसे भरोगे? गेट अ पोट, तुम्हें तो पोट चाहिएगा, पोट में तो हम लोग पानी भरते हैं ना। तो इस तरह से रिवर बोली कि पहले पोट लेके आओ तभी तो तुम पानी भरोगे। Bhanate went to the potter. अब भनाटे किसके पास जाता है? पोटर। पोट क्या होता है? जिसमें हम पानी भरते हैं, बर्तन मिट्टी का, और जो मिट्टी के उन बर्तनों को बनाता है उसको कहा जाता है potter. P O double T E R, potter.
अभी जो आपको इसमें फ़ोटो में नीचे दिखाई दे रहे हैं, ये होता है पोटर, जो मिट्टी के बर्तन को बनाता है। तो पोटर के पास क्या क्या ज़रूरत पड़ती है मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए? पोटर को ज़रूरत पड़, पड़ती है एक व्हील, चक्कर की ज़रूरत पड़ती है जो रोटेट करता है। और पोटर क्या करता है, जो मिट्टी लेके, क्ले लेकर इस व्हील के ऊपर रखता है और ये इसको राउंड राउंड घुमाता है और अपने हाथ, अपने हैंड से इसको सपोर्ट करता है और उसको डिज़ायर्ड शेप दे देता है। जो उसको शेप चाहिए, उसके पोट की बड़ी, छोटी, लंबी, जैसी भी उसको शेप चाहिए वो अपने हाथों से सपोर्ट करके वो शेप इसको दे देता है पोट को। तो इस तरह से जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं उनको कहा जाता है पोटर। तो भनाटे किसके पास जाता है? पोटर के पास जाता है और उसको कहता है, O potter give me a pot, potter मुझे एक पोट दे दो। In the pot I will get water from the river. फिर से वो गाना गाता है कि पोट के अंदर मैं क्या करूँगा, पानी भरूँगा नदी से। With cold water I will wash my beak, अपनी चोच को वॉश करूँगा ठंडे पानी से। Eating the egg is what I seek, और फिर मैं अपने अंडे खा लूँगा। The potter said, potter ने उसको कहा, but how do I make a pot, कि मैं पोट बनाऊं कैसे? Go and get some clay from the clay pit, जाओ और कुछ क्ले लेकर आओ। कहाँ से? क्ले पिट से। क्ले पिट क्या होता है? वो जगह जहाँ से हमें क्ले मिलती है। और ये क्ले क्या होता है? ये एक तरह की सोइल होती है, मिट्टी होती है एक तरह की, जिससे पोट्स बनाए जाते हैं, मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं। C L A Y, clay, मिट्टी को कहा जाता है, एक तरह की मिट्टी होती है ये। उसके बाद क्या हुआ? Bhanate went to the clay pit, Bhanate clay pit के पास गया and said to it, O clay pit, कि हे clay pit please give me some clay. वो क्ले की जगह पे जाके उस क्ले पिट के पास जाके कहता है कि मुझे कुछ क्ले दे दो। फिर से वो गाना गाता है, the potter will make a pot for me, I will fill water in the pot with cold water, I will wish my wash my beak, eating the egg is what I seek. वो फिर से कहता है कि पोटर मेरे लिए पोट बनाएगा, मैं पोट में पानी भरूँगा नदी से और ठंडे पानी से मैं अपनी चोच को वॉश करूँगा और फिर मैं अंडे खाऊँगा। उसके बाद क्या होता है हम देखेंगे क्ले पिट ने क्या किया। The clay pit said, clay pit कहता है but how do I dig the soil, कि मैं मिट्टी को कैसे खोदूं। डिग का मतलब होता है खोदना। Get me a trowel from the blacksmith, वो कहता है कि तुम ब्लैक स्मिथ के पास जाओ और एक ट्रावल लेके आओ। ट्रावल क्या होता है? खुरपी जिसको कहते हैं हिंदी में, जो मिट्टी को डिग करने के लिए काम आती है, मिट्टी को खोदने के लिए काम आता है, उसको कहा जाता है trowel, T R O W E L, trowel. और ब्लैक स्मिथ कौन होता है? जो लोहे के औजार बनाता है। ब्लैक स्मिथ लोहार को कहा जाता है, जो लोहे के औजार बनाता है। और ये जो ट्रावल होती है ये लोहे की होती है आगे से, और पीछे इसका एक छोटा सा हैंडल होता है लकड़ी का बना हुआ, और आगे से ये लोहे की बनी हुई होती है, इससे हम मिट्टी खोद सकते हैं। तो ब्लैक स्मिथ के पास जाओ और मेरे लिए ट्रावल लेके आओ। Bhanate went to the blacksmith, Bhanate लोहार के पास जाता है एंड सेड टू हिम, और उसको कहता है ओ ब्लैक स्मिथ, हे ब्लैक स्मिथ, The black Smith said, और ब्लैक स्मिथ कहता है यस ब्रदर भनाटे, हाँ भाई भनाटे बोलो, what do you want, तुम्हें क्या चाहिए। भनाटे सेड, भनाटे बोलता है please give me a trowel, कि मुझे एक खुरपी दे दो, मुझे एक ट्रावल दे दो। वो फिर से गाना गाता है, क्या बोलता है, the clay pit will dig out clay for me, with the trowel I will get a pot made and get water in it, with cold water I will wash my beak, eating the egg is what I seek. वो फिर से कहता है कि क्ले पिट मुझे आपकी ट्रॉल की हेल्प से क्ले को खोद के देगा और उसके बाद मैं पोट बनवाऊंगा और उसमें पानी भरूंगा और ठंडे पानी से अपनी चोंच को वॉश करूंगा और फिर मैं अंडे खाऊंगा। उसके बाद देखते हैं ब्लैक स्मिथ क्या कहता है। The blacksmith said sure you can take the trowel but do remember to return it. Finally उसकी हेल्प हो गई, ब्लैक स्मिथ मान गया और ब्लैक स्मिथ ने कहा कि ठीक है तुम मेरा ट्रावल को ले सकते हो लेकिन उसको वापस करके जाना। Bhanate took the trowel and went to the clay pit. Bhanate ने फटाफट जल्दी से ट्रावल लिया और क्ले पिट के पास फिर से चला गया। It dug the soil and got some clay. उसने क्या किया, क्ले को खोद लिया, कुछ मिट्टी को निकाल लिया और उसको क्ले मिल गई। उसके बाद क्या हुआ, the potter made a pot for him. Potter ने उसके लिए एक पोट बना दिया। Bhanate filled water in the pot. Bhanate ने पानी भर दिया पोट के अंदर एंड वॉश्ड इट्स बीक्स, और उसने अपनी चोंच को वॉश कर, वॉश कर लिया। He then ran, ran to eat Fudgudi's egg. उसके बाद वो भागा, किस लिए भागा, फुडगुडी के एग्स को खाने के लिए। By that time the sparrow's egg hatched. लेकिन तब तक क्या हुआ, जो स्पैरो थी, जो फुटगुड़ी थी, उसके जो एग थे वो हैच्ड हो गए। हैच्ड का मतलब होता है जो उसके एग थे उसमें से उसका बेबी जो था वो निकल गया, बेबी बर्ड था वो निकल गया, चिक उसके अंदर से निकल गया। स्पैरो के बच्चे को बोला जाता है ना चिक, चिक निकल गया उस एग से, एग हैच्ड हो गया। A little bird came out of it and flew away. एक छोटा सा बेबी बर्ड उसमें से निकल गया और वो उड़ गए फार अवे फ्रॉम भनाटे, और भनाटे से बहुत दूर उड़ गए। तो इस तरह से हमें ये स्टोरी दी हुई है जो हमें बहुत अच्छी लगी। इसमें हमें क्ले के बारे में बताया हुआ है और इस स्टोरी के द्वारा हमें इसमें से हमें क्या मोरल मिली कि हमें ग्रीडी नहीं होना चाहिए, लालची नहीं होना चाहिए। After this story some questions are given. Why did the crow need a pot? Crow को पोट की जरूरत क्यों पड़ी? टू फिल द वाटर. तो हम इसमें लिख देंगे to fill water. Next question है इसमें हमारा, who all help the crow to make the pot. उनको कौन थे सब जिन्होंने उनकी हेल्प की, किसकी हेल्प की पोट बनाने में, क्रो की हेल्प की। तो किस किस ने हेल्प की थी? ब्लैक स्मिथ, लोहार ने हेल्प की थी उसको ट्रावल देकर, ब्लैक स्मिथ। और किसने हेल्प की थी? और हेल्प की थी पोटर ने, उसको पोट बनवाया। और रिवर ने हेल्प की थी उसको पानी देकर।
उसके बाद है what things did the potter need potter को क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है पोट बनाने के लिए? पोटर को ज़रूरत पड़ती है क्ले क्ले से पोट बनते हैं हमारे। क्ले पोटर्स व्हील जो उसमें व्हील मैंने आपको दिखाया था, उस व्हील की ज़रूरत पड़ती है और किसकी ज़रूरत पड़ती है? Kiln K I L N इसमें एल साइलेंट है, इसको हम कहेंगे किन। ये क्या होती है? जब हम पोटर पोट बना देता है तो उसको हार्ड करने के लिए उसको पकाया जाता है, बेक किया जाता है और उस भट्टी को कहा जाता है किन, जो मैं अभी आपको दिखाऊँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है are there utensils made of clay in your house which are these क्या आपके घर में भी कुछ क्ले से बने हुए कोई यूटेंसिल्स हैं, बर्तन हैं? कौन कौन से हैं? यस हमारे घर में है। पिचर है जिसमें हम लोग पानी रखते हैं। फ्लावर वास भी हो सकता है, फ्लावर वास भी लिख सकते हैं हम लोग, फ्लावर पोट। उसके बाद हमें क्या हुआ, दिया हुआ है? A bowl from a ball of clay, कि हम क्ले से कैसे एक बाउल बना सकते हैं। नीड क्ले, पहले हमें क्या करना पड़ेगा, क्ले का गूंथना पड़ेगा क्ले को। नीड का मतलब होता है गूंथना, इसके अंदर भी के साइलेंट है, हम लोग नीड कहेंगे इसको। Knead clay and make a big bowl. Using your thumb make a small pit in the centre by pressing so that it looks like a bowl. आपको फिर क्या करना है, उसकी एक बड़ी सी बोल बना लेनी है और अपने अंगूठे से उसके अंदर एक गड्ढा बना देना है, उसको दबा के, ताकि वो एक कटोरे की तरह दिख सके। लीव it to dry, उसको सूखने दें एंड then decorate it. फिर उसको आप डेकोरेट कर सकते हो। You can put things like you like in this bowl. उसके अंदर आप जो चीज़ें पसंद करते हो उसको इसमें रख भी सकते हो। और हम क्या बना सकते हैं इससे, a bowl from a roll of clay. अब एक क्ले को रोल करके हम कैसे बाउल बना सकते हैं, इसमें भी हमें क्या करना है, नीड सम क्ले। जैसे हमने पहले वाले बाउल के लिए आटा उसका गूथा था क्ले को, जैसे आटा गूंथते हैं इसी तरह से हमें क्ले को गूंथ लेंगे with water. Keep aside some clay mixed with water. कुछ कुछ क्ले को हम पानी मिलाकर एक तरफ रख देंगे। This will serve as glue to bind two different pieces of kneaded clay. ये क्या काम करेगी, दो पीसीज को जोड़ने का काम करेगी, ग्लू का काम करेगी, जो हम एक तरफ से रख देंगे उसको जोड़ने के लिए। Take a part of kneaded clay, गुथे हुए क्ले का एक पार्ट लेंगे and roll it like a thick chapati, और उसको एक चपाती की तरह रोल कर देंगे। This will be the base of the bowl, और ये जो इसमें दिखाई दे रहा है जो फोटो को, ये हमारे बोल का बेस बन जाएगा। Roll the rest of the kneaded clay like a snake, और बाकी जो क्ले बचेगी उसको हम रोल करेंगे सांप की तरह, स्नेक की तरह, उसको एक ऐसे लंबी सी बत्ती बना लेंगे। Fix the clay snake on the base to make a pot as shown in the picture. उसके बाद जो ये बेस हमने तैयार किया था इसके ऊपर इस बत्ती को ऐसे राउंड राउंड घुमा घुमा के इसके ऊपर एक की तरफ लेयर बनाते जाएँगे और रखते जाएँगे और हमारा पोट बनके तैयार हो जाएगा। इसकी भी मैं आपको दिखाऊंगी कैसे इसने बनाया है। उसके बाद और हम क्या बना सकते हैं, a pot from a chapati of clay, और किसी तरह से चपाती बना के उसको ऐसे चपाती की तरह इसको फैलाएंगे और उसके बाद इसका एक और बोल बन सकता है। उसके बाद क्या दिया हुआ है, what will happen if you store What will happen if you store water in these pots overnight? अब अगर हम लोगों ने जो ये पोट बनाए हैं इनको ड्राई भी कर लेंगे, लेकिन क्या होगा अगर हम इन पोट्स में पानी को पूरी रात स्टोर करके रख देंगे? कभी सोचा है क्या होगा? पानी मड्डी हो जाएगा और ये हमारा जो पोट है ये भी स्पॉइल हो जाएगा, क्योंकि जो क्ले है वो सारी की सारी खराब हो जाएगी, वो गीली हो जाएगी। We often keep water in clay pot at home, लेकिन हम लोग मिट्टी के बर्तन में घर में तो पानी रखते हैं, घड़े में मटके में तो पानी रखते हैं, और इन द स्कूल और स्कूल में भी रख सकते हैं। Why do these pots not get spoiled by the water? ये तो पानी से हमारे स्पॉइल्ड नहीं होते, क्यों नहीं होते सोचो? क्योंकि जो घर में मटका होता है पानी का या बाकी बर्तन जो होते हैं, पोट्स होते हैं, उनको किन में बेक किया जाता है और किन में बेक करने के बाद ये हार्ड हो जाते हैं और फिर ये स्पॉइल नहीं होते। यही डिफरेंस होता है इसमें। Have you ever seen bricks और pots being baked in a kiln? क्या आपने कभी देखा है ईंटों को या इन पोट्स को किन में बेक होते हुए? अभी मैं आपको दिखाती हूँ। अब इसमें जो ये आपको दिखाई दे रहे हैं ये हैं कुछ यूटेंसिल्स जो क्ले के बने हुए हैं, जैसे कुछ फ्लावर वास हैं। इस तरह से हम अलग-अलग से क्ले से अलग-अलग यूटेंसिल्स भी बना सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे अच्छे हैं, डिफरेंट आइटम्स हैं, डेकोरेटिव पर्पस, इनको अच्छे से डेकोरेट किया हुआ है, शो पीस बनाए हुए हैं। ये सारे थिंग्स एंड यूटेंसिल्स क्ले से बने हुए हैं। इस तरह से हम बहुत अच्छे अच्छे बना सकते हैं क्ले से और उनको बहुत ही सुंदर तरीके से डिजाइन करके उसको डेकोरेट भी कर सकते हैं। ये जो हमने देखा था व्हील, व्हील के ऊपर जो पोटर होता है वो क्या करता है, क्ले को रखता है, फिर हाथों से उसको सपोर्ट करता है और उसको एक शेप देता है जैसा उसको पोट चाहिए। फिर उसके बाद उसको ड्राई किया जाता है और किन में उसको बेक किया जाता है। अब हम किन देखेंगे। ये होती है किन। देखो पोटर ने पोट बनाए, पोट बनाने के बाद उसको ड्राई कर लिया, ड्राई करने के बाद ये इसको आग में अच्छे से बीच में रख दिया और ये किन होती है। यहाँ पे उनको अच्छे से पकाया जाता है, बेक किया जाता है। उनको बेक क्यों किया जाता है? Because so that they can become harder, और वो स्ट्रॉन्ग और हार्डर बन सके इसलिए उनको बेक किया जाता है पोट्स को। उसके बाद वो टूटेंगे नहीं, इसको बोला जाता है किन। इस तरह से आग में उसको बेक किया जाता है, के I L N, किन, आग की भट्टी जिसमें पोट्स को बेक किया जाता है उनको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, हार्ड बनाने के लिए। देखो ये कितने सुंदर सुंदर डेकोरेट किया हुआ है अच्छे से इनको, पोट्स को अलग-अलग डिफरेंट शेप्स में बनाकर उनको, किस कोई फ्लावर वास है, कोई मटका है, कोई अब अलग-अलग से डिज़ाइन बनाए हुए मिट्टी के बर्तन हैं। तो इस तरह से हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं क्ले से। अब हम देखेंगे कैसे बना सकते हैं और जो पोटर होता है वो किस तरह से बनाता है इनको, बर्तन को, अपने पोट्स को।
ये आपको जो दिखाई दे रहा है ये होता है रोटेटिंग व्हील। इसके ऊपर पोटर अपनी क्ले को रखता है और इस व्हील को रोटेट करता है और फिर हाथ से सपोर्ट करके इस क्ले को अपने तरह से शेप दे देता है। इसको अपने हाथों से सपोर्ट करता है और ये स्मूथ हो जाती है क्ले और उसको सपोर्ट सपोर्ट देकर उसको एक अच्छे से शेप दे देते हैं और इस तरह से आपके बन जाते हैं जो भी आपको बनाना होता है। पोट बनाना होता है या फ्लावर वास बनाना होता है, जो भी हमें बनाना होता है उसी तरह की शेप दे दी जाती है। ये व्हील ऐसे ही घूमता रहता है और फिर वो पोटर होता है वो अपने अच्छे से इसको शेप दे देते हैं ऐसे। अब इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। What is pottery? Pottery क्या होती है? Art of making earthen pots. ये मिट्टी के पोट्स बनाने की जो आर्ट होती है इसको कहा जाता है pottery. What are the steps involve in the pots making? Pots making में कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं? तो हमने देखा पहले हम लोग क्या करते हैं, क्ले को नीड करते हैं, गूंथते हैं। फिर जो पोटर होता है वो उसको शेप देता है, रोटेटिंग व्हील पे रिवॉल्व करता है जो व्हील चक्कर, उसके ऊपर वो शेप दे देता है पोट में उसको उसको फिर ड्राई किया जाता है और ड्राई करने के बाद उसको फाइनली बेक किया जाता है ताकि वो हार्ड हो सके, स्ट्रोंग बन सके। What is kiln? किन क्या होती है? हमने अभी देखा था ना किन क्या होती है। किन होती है पोट्स जहाँ पे हम बेक किए जाते हैं, उनको बोला जाता है उस आग की भट्टी को kiln, K I L N, kiln. अब मैं आपको कुछ दिखा रही हूँ कि हम लोग भी कैसे बना सकते हैं पोट्स। आप इनको ध्यान से देखना और आप भी घर में ट्राई कर सकते हैं कोई भी एक बाउल या पोट्स बनाने के लिए, ठीक है। अब इस वीडियो को देखेंगे कि इसमें कैसे हम लोग भी क्ले से घर में ही पोट बना सकते हैं, बाद में उसको ड्राई करके डेकोरेट भी कर सकते हैं।